हलो फ्रेंट्स क्या आपने अपना पीरेड मिस कर दिया है और आपको यह कंफ्यूजन है कि कहीं आपको प्रेग्नेंसी तो नहीं हो गई है तो आप सोच रहोंगे कि आखिर मैं घर पे कैसे प्रेग्नेंसी चेक कर सकती हूं तो मैं डॉक्टर सुशीला सैनी गाइनिक लॉजि आप स्टैंडर्ड ब्रेंड आप ले सकती है और जब भी आपको टेस्ट करना हो तो आप मॉर्णिंग का जो पहला सेंपल होता यानि कि जब आप सोकर उठते हैं तब जो यूरीन होता है उसको आप किसी डिब्बे में कलेक्ट कर सकते हैं या साफ कंटेनर हो या फिर आप अपका प्रेग्नेंसी किट उसका जो फॉइल आता है यानि के आप उसको कट करके जो इसको फॉइल निकलता है उसको भी आप यूज कर सकती है क्योंकि वह विल्कुल साफ होता है इस्टराइल होता है उसमें जब यूरीन निकठा कर लेती तो इसके साथ एक ड्रॉपर भी यहां पर urine डालना है जैसे आप इसमें urine डालते हैं तो आगे आपको एक या दो लाइन नजर आती है अगर एक लाइन नजर आ रही है इसका मतलब यह है कि आपका pregnancy test negative है और यदि दो लाइने आ रही है that means कि आपका pregnancy test positive है किसी किसी स्तिती में एक लाइन गहरी आती हो और एक ल जिसमें की बच्चा बच्चे दानी के अंदर ना लगकर ट्यूब के अंदर लग जाता है तो हर्मोस का लेवल उतना नहीं बढ़ पाता जितना की नॉमल प्रेग्नेंसी के अंदर होता है इसलिए जो दूसरी लाइन हो हल्की आती है यानि की हल्की गुलाबी लाइन आती है अगर हल्की गुलाबी लाइन आ रही है तो यह थोड़ी चिंता जनक इस्ति हो सकती है इसके लिए आप डॉक्टर से मिलका अपना सोनोग्राफी करवा लीजिए सोनोग्राफी आप जैसे करवाएंगे तो यह क्लियर हो जाएगा कि आपके प्रेग्नेंसी एक टॉपिक प् यानि कि एक कोई सीवी लाइन नहीं है बिलकुल ब्लैंक वाइड दिख रहा है इसका मतलब है कि आपका टेस्ट किट ही खराब है उसमें या तो वो एक्सपायर हो गिया है या उसका क्वालिटी ठीक नहीं है या उसमें कोई मैनिफेक्ट्र डिफेक्ट है जिसकी वजह से एक भी line नहीं आ रही है क्योंकि जो एक line आ रही है वो test line होती है जो ये दर्शाती है कि हाँ ये pregnancy kit सही है इसके against में दूसरी line आती है जो कि patient का positive or negative status बताती है तो वो confirmatory test होता है तो इस तरीके से दो line आने पर ही आप ये मान सकते हैं कि आपका pregnancy positive है और आपको ये सब्सक्राइब करता है कि आपके pregnancy positive है यानिके दो टेस्ट दो आ रहे हैं तो आपको सोनोग्राफी करवा लेनी चाहिए ताकि आप ये रूल आउट कर सकें कि कहीं आपको टॉपिक प्रिग्नेंसी तो नहीं है एक सवाल और आता है दिमाग में कि क्या pregnancy test kit negative आने के बाद भी pregnancy ह हो सकती है possibility होती है कि यदि हमने test बहुत जल्दी इस्तति में कर लिया हो यानि कि आप जैसे ही प्रिड मिस वा उसके अगले दिन या एक दिन में ही आपनी टेस्ट किया हो तो कई बाद शुरुआती वस्ता में test negative आ जाता है दूसरा हो सकता है कि आपका test kit खराब हो तीसरी possibility है कि इसमें test kit में manufacturing defect हो जिसकी वजह से negative आ गया हो जनरली जो हम यह pregnancy test करते हैं 99% तक सही होता है यह गलत नहीं होता है और जनरली यह दूसरे तीसरे दिन तक positive आ जाता है बट कई बार नहीं आता तो एक हफते तक वेट किया जा सकता है कि अगले एक हफते के अंदर यह positive आ जाता और अगर एक हफते में भी pregnancy test kit में negative आ रहा है और आपको यह tension है कि कहीं pregnancy तो नहीं है तो फिर आप blood test करवा लेते हैं blood test के अंदर beta SCG नाम का test होता है जो कि बिल्कुल confirmatory होता है जो beta SCG hormones का level को exactly accurately measure करके हमें बताता है कि कितना level है जिसकी confirmation से हमें confirm कर पाते हैं कि pregnancy है या कुछ basic जांचे होते हैं कुछ basic test होते हैं जो कि हमें कराने होते हैं इसमें थायरेट बहुत important test है कि जो शुरुआति वस्ता में करा लेना चाहिए इससे related यह दिया आपके कोई सवाल है तो आप हमें comment box में लिखके पूछ सकती है हम आपके सवालों के जवाब देने की पूर तक झाम आपके